दो तो आज हम बात करेंगे बेनिफिट आप एलोवेरा यह एक चीज़ रोकेगी बालू का जड़ना, इसकिन को बनाए गलोईंग, मोटापा करेगा कम, आपू की रोसनी बढ़ाने में भी कमा एलोवेरा के फाइदे के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा एलोवेरा आपकी त्वचा, बालू, पेट और पूरी सेट को अलग-अलग तरह से लाप पहुचाता है इसे चेहरों पर लगाने से लेकर एलोवेरा जूस, पीने तक यहाँ आपको खूब लाप देता है एलोवेरा से बालू में रूखापन जैसी कई समस्चा है दूर हो सकती है एलोवेरा के इस्तमाल से कैसे इस्किन को ग्लोइंग और हेल्दी बना सकते हैं एलोवेरा के इस्तमाल से जल्दी ही आपकी बालो की ग्रोथ बढ़ने लगेगी एलोवेरा जूस या एलोवेरा जेल को अलग-अलग तरह से इस्तमाल किया जाता है एलोवेरा जेल या जूस एलोवेरा की पत्ती के अंदर की लिए रोती है एलोवेरा को आयोडवेद में संजीवनी भी कहा जाता है इसमें एमिनो एसिट की मात्रा परपूर रहती है तूर्टी तक और घाओं को भने से लेकर कैंसर से निजात पाने तक हर परेशानी से राहत देता है। किसी भी समस्या के लिए जितने कारगर घरेलू निपके होते हैं उससे अच्छा कुछ और नहीं। जी हां घरेलू निपके बिना किसी नुकसान के होते हैं आपको ऐसे फायदे जो कई बार आपके समस्या को जड़ से खत्म कर देते हैं। ऐसे ही कई फायदे देता हैं अलोवेरा। आपने भी अलोवेरा के फायदों के बारे में खुब सुना होगा। इसे चैरे पर लगाने से लेकर अलोवेरा जूस पीने तक आपको सिर्फ इसके कई खायदे उठा सकते हैं। अलोवेरा का परियोग एक पोस्टिक आहार के रूप में भी होता है। विबिन ने मिनरल्स, विटामिन्स से युक्त अलोवेरा तोड़ी गर्मी के साथ अपना परभाव देता है। रोज सुबह इसके लगबख एक छोटे प्याले के सेवन से तीन पर सरीर में ताकत और इस्पूर्टी बनी रहती है। जो बवासीर जैसे कष्टताई रोगों में आराम पहुचाता है। मदुमे के रोगों के लिए फाइदेमंद होता है। जर्बासे के विबिन रोगों में यह जमस्कारी है। फेर से संबंदित समस्याओं में रामबान उपाए है। जोडू के दर्द में काफी आराम पहुचाता है। स्वचा की तमाम समस्याओं जैसे मुहासे, रूखी त्वचा, रूख से जुल्सी हुई स्वचा, जुर्ज्रियों, चेहरे के दाख धब़ों, आँखों के काले घेरूं, फटी एड़ों के लेवी काफी फाइदेमंद होता है। जो खून की कामी को दूर करता है, तथा सरीर की रोग परती रोधर समसा को बढ़ाता है। ऐलोवेरा की पत्कियों को खाने से पेट में कबजी की समस्या से राहत मिलती है। गुलाब जल में ऐलोवेरा का रश मिला कर तचा पर लगाने से तचा की खोई नमी लौटती है। ऐलोवेरा का उप्योग जलने, कटने तथा घाहू में किया जाता है। इसके अलावा ऐलोवेरा को रख्तो सोधन, पाचन क्रिया के लिए काफी बुणकारी और सायक भी माना जाता है। ऐलोवेरा के जूज के सेवन से तचा में निखार आने लगता है। इसके निमिट सेवन से आपकी तचा लंबे समय तक जवाँ और चमकदाल लगती है। इसको सिर्फ रोचाना पीने से या बालू में लगाने से चमक आती है और रूसी दूर होती है। ऐलोवेरा में बैक्टिरिया और फंगस से लणने की अद्बुत समता होती है। ये दैंडरब दूर करने में काफी उप्योगी है। इसके अंटी फंगल गुणू के कारण यो तचा पर फंगल इंफेक्शन में काफी आराम देकर इनने जल्दी खीक भी कर देता है। ऐलोवेरा का कोई भी अतिरिक्त परभाव नहीं होता। शरीर में रख्त कोशिक्काओं की संख्या बढ़ा कर खून की कमी को पूरा करता है। वजन गटाना बहुत लोगों के लिए आजकल एक सामानी और आसान सा काम नहीं रहा। परन्तु एलोवेरा जूस के नीमित इस्तिमाल से वजन बड़ी आसानी से खट जाता है। दोस्तो आज के लिए इतना ही आपको योग वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं और प्लीज लाइक से अख सब्सक्राइब करना ना भूलें। तैंक्यू पर वाचिंग बाई बाई दोस्तों।